इस समय हम सिंघु बॉर्डर में हैं। यहाँ पर किसान आंदोलन 21-22 दिन हो गए हैं पूरे, और किसान आंदोलन को चलाने वाली जो ताकतें हैं, जो नेता हैं, वे किस तरह से आगे चलाने जा रहे हैं, किस तरह से सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा है उसे देख रहे हैं, इसके लिए हमने बातचीत की दर्शन जी से, डॉक्टर दर्शन जी से। डॉक्टर दर्शन जी, NewsClick में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
बहुत मजबूत किसान आंदोलन अभी चल रहा है। इस तरह का आंदोलन आज़ाद भारत के बाद लोग बता रहे हैं कि नहीं देखा था, पहली बार हुआ है। इतने बड़े संख्या में किसान सड़कों पे उतरे हैं, देश की राजधानी दिल्ली में आए हैं। आप अपने संगठन और जो पूरा आंदोलन चल रहा है इसको कैसे देख रहे हैं, बताइए।
देखिए, मैं इस आंदोलन में क्रांतिकारी किसान यूनियन पंजाब की तरफ से शामिल है। हम लोग बड़ी गिनती में हैं। इस आंदोलन को मैं थोड़ा इस तरह से बताना चाहता हूँ सबको कि ये आंदोलन बहुत छोटे आंदोलन से शुरू हुआ था। पंजाब में जब ये कोविड उन्नीस का लॉकडाउन चल रहा था तो उसी समय ये तीन ऑर्डिनेंस जब आए तो तीन ऑर्डिनेंस को धीरे धीरे बिल और एक्ट बना के गवर्नमेंट लाई। तो गवर्नमेंट, हमने पंजाब में पहले बहुत छोटे छोटे संगठन जो आपस में इकट्ठा हुए, इकट्ठा होके मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम दस संगठन एक साथ एक ग्रुप में आए जब, तो हमने ट्रैक्टर मार्च निकाले, मोटरसाइकिल मार्च निकाले, बड़ी बड़ी रैलियां निकाली, हम M Ps, M L As, ministers के घरों तक मार्च किया, उनको हमने वो डिमांड चार्टर दिया जो आज भी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास आया हुआ है।
जी एक मिनट, ये आपने जो पूरा प्रोसेस है ये कब से ये प्रक्रिया शुरू की पंजाब के किसानों ने?
मुझे जून में देखो आए हैं ये, ऐसा बोल सकते हैं कि जुलाई जुलाई में पैडी सीजन का सोइंग होता है, तो सोइंग के बाद हमने ज़ोर से शुरू किया इसके इस इसको पंजाब में। फिर देखिए इसका क्लाइमेक्स जब देखते हैं, 25 सितंबर को पंजाब बंद, जैसे इंडिया का भी बंद हुआ, that was unparalleled. Punjab का बंद लोग कहते हैं कि ऐसा बंद हमने कभी नहीं देखा जो 25 सितंबर को हुआ। उसी समय मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम 10 संगठन से बढ़कर और 23, 23 प्लस 8, 31 संगठनों का एक मोर्चा हो गया इन कानूनों के खिलाफ।
ये उसी समय हुआ जब पूरा पंजाब बंद का कॉल हुआ उस समय?
उससे थोड़ा पहले, उससे थोड़ा पहले मतलब।
और उस समय तक राजनीतिक पार्टियों का, खासतौर से कांग्रेस, अकाली और भाजपा और आम आदमी पार्टी, जो चार बड़ी पार्टियां बताई जाती हैं पंजाब की, इनका क्या रवैया था आपकी इन मांगों को लेकर?
उस समय तक मैं ये बता दूं कि अकाली दल जो है, अकाली दल का हरसिमरत कौर बादल जो है वो आ चुकी थी बाहर पहले ही, जो इतना प्रोटेस्ट हो रहा था। और उसी दिन 25 सितंबर को अकाली दल ने भी, आम आदमी पार्टी ने भी, कांग्रेस पार्टी ने भी, उन्होंने अपने अपने रोड ब्लॉक करके हमारे साथ सॉलिडरिटी जाहिर किया 25 सितंबर के बंद को। उससे एक दिन बाद शायद हमने कॉल दिया कि 1 अक्टूबर को हम पूरा रेल ट्रैफिक जाम करेंगे। 1 अक्टूबर को पूरा पंजाब का जो रेल ट्रैफिक था उसको जाम किया गया और सेम डे we declared कि अंबानी और अडानी के जो अंबानी अडानी का काम ज़्यादा नहीं है पंजाब में, अंबानी और अडानी के जो गुड्स एंड सर्विसेज है उसको हम बॉयकॉट करेंगे।
हाँ, यही मैं आपसे जानना चाह रही हूँ कि ये पहला पहला आंदोलन ऐसा देखा हमने जिसमें दो कॉरपोरेट घरानों को सीधे सीधे लोगों ने निशाने पर लिया, इसकी वजह क्या लगी है?
देखिए, वैसे तो जनरली हमारा कॉल था कि कॉरपोरेट्स का बाइकआउट करो, लेकिन क्योंकि पॉलिटिकली जो पावर में गवर्नमेंट है, उस पॉलिटिकल पावर के गवर्नमेंट्स के सबसे क्लोज जो कॉरपोरेटर्स हैं, वो हम देख रहे थे कि अंबानी और अडानी है, जिसको पिछले समय में मोदी गवर्नमेंट में बहुत बेनिफिट मिला है। तो, ऐसा हुआ कि देखिए, अंबानी अंबानी के तमाम पेट्रोल पंप जो थे रिलायंस के, उनको बंद कराया गया। अंबानी पूरे सारे पेट्रोल पंप बंद कराए गए, सात माल्स के सामने लोग बैठे उनके, जियो का बॉयकॉट करने का कॉल दिया गया।
मतलब पंजाब में बंद कराया गया उनको,
तो अंबानी के जितने भी रिलायंस के जो भी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज थे उसके खिलाफ लोगों ने पूरी एक मुहिम चलाई। और अडानी का एक बहुत बड़ा एक गोडाउन है मोगा के पास, उसके सामने लोग धरना लगा के बैठ गए, उसको नहीं चलने दिया। तो ये जो हमारा मूवमेंट था रेल ब्लॉकेड का, रेल के पूरे थर्टी फाइव जगह पर रेलवे के ऊपर लोग बैठ गए और पंजाब में एक भी गाड़ी उस समय नहीं घुस पाई।
पंजाब से आप दिल्ली पहुंचे, दिल्ली पहुंचे आपको 20 दिन से ऊपर हो गए हैं। 26-27 नवंबर को आप यहाँ पहुंचे थे और तब से लेकर अभी तक जो पॉलिटिकल प्रोसेस है, आपकी बातचीत सरकार से हो रही है, सरकार बार बार कहती है कि आपसे बातचीत करने को तैयार है, बुलावा भी आता है, रात में गृह मंत्री अमित शाह अचानक बुलाते हैं, लेकिन आगे का रास्ता क्या?
गवर्नमेंट ने डे वन से इस तरह का रुख अपनाया हुआ है कि पहले तो मोदी साहब और उसके कह रहे थे कि नहीं जी ये कानून बहुत अच्छे हैं, फिर बोलने लगे ठीक है कानून में अगर कुछ बुराइयां हैं तो उसको हम डिस्कस कर लेते हैं, इसमें हम कुछ एडिशन कर लेते हैं, कुछ सब्सट्रैक्शंस कर लेते हैं, तो संशोधन कर लेते हैं। तो आपको ये बताऊं कि जिस दिन हम अमित शाह से मिलने गए थे उसी दिन उन्होंने खुद माना कि हाँ यार हमारे से हम उस समय डिस्कशन नहीं कर सके, तो ये तो एक अगर उस समय गलती होगी तो इसका मतलब ये नहीं है कि अब हम डिस्कशन ना करें। ज़िद्दी गवर्नमेंट है एक तरह का, ज़िद्दी लोग हैं जो गवर्नमेंट को चला रहे हैं। इतनी बड़ी बात नहीं है ये गवर्नमेंट के लिए, लेकिन उनको लगता है कि अगर शायद हम मान जाएं किसानों की बात, शायद गवर्नमेंट का जो प्रेस्टीज है, मोदी जी का जो प्रेस्टीज है, गवर्नमेंट का जो प्रेस्टीज है, वो शायद स्टेक पर लग जाएगा।
कल भी प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा गुजरात में कच्छ में जाकर कि किसानों को भ्रमित किया जा रहा है, जो अपोजिशन पार्टियां हैं उनके बहकावे में हैं। कई बार वो लोग बोलते हैं कि टुकड़े टुकड़े गैंग है, अलग अलग भाषाएं या शब्द इस्तेमाल हो रहा है किसान आंदोलन के लिए?
देखिए, मैं पहले भी कहना चाहता हूँ कि जब तक आंदोलन ये पंजाब में था तब भी BJP के लोग इसी तरह से बात कर रहे थे उस समय, लेकिन धीरे धीरे उनको वो ठीक हो गए, फिर उनके कुछ लोगों ने रिज़ाइन करना शुरू कर दिया, फिर तो इस तरह का बोलना उन्होंने बंद किया। एक बात। दूसरी बात ये है कि देखिए, आंदोलन अगर इस तरह का होता तो आंदोलन इतना विकराल रूप कैसे बन जाता। ये मैं ये बात बहुत गर्व से कहना चाहता हूँ कि पंजाब के किसान संगठनों ने किसान इशू और किसानों को शामिल करने के अलावा और कुछ इनका वो नहीं है। कभी भी इन्होंने किसी पॉलिटिकल पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव को अपने मंच पर जगह नहीं दी। अगर किसी ने आना है तो यूनियन का झंडा हो उसके हाथ में, पीछे आके बैठ जाए। हम इस तरह का वो BJP भी करेगी तो हमको कुछ आपत्ति नहीं है, लेकिन इस तरह का टुकड़े टुकड़े गैंग या ये बिचौलिए हैं, ये कांग्रेस का समर्थन है, अपोजिशन पार्टी का समर्थन है, ये BJP एक तरह का ऐसे बोलिए कि हड़बड़ाई हुई बात कर रही है। क्योंकि मैं आपके साथ एकदम सहमत हूँ कि किसी को सपना भी नहीं था कि किसान आंदोलन छोटे छोटे गांव से उठकर इतना विकराल रूप धार लेगा पंजाब में। और अभी हो क्या रहा है, जो फिक्र है BJP को भी, जिसकी हम चेतावनी भी देना चाहते हैं कि अगर इन्होंने टाइमली इस चीज़ को नहीं संभाला तो ये आंदोलन जो है अभी दिल्ली में है, ऐसे ही रहेगा, लोग और आएंगे और ये पूरा नेशनल इंटरनेशनल एक तरह का अट्रैक्शन का सेंटर बना हुआ है और देश के लोग भी रोज़ मीडिया के थ्रू देख रहे हैं और देश के डिफरेंट जो अदर प्रोविंसेस हैं, दूसरे जगह है, वहाँ हम देखिए तो हमने कॉल दी भारत बंद की, आठ तारीख को दी, ये पूरा भारत बंद हुआ।
जी।
पाँच तारीख को हमने मोदी सरकार के पुतले जलाने की कॉल दी, पूरे जलाए गए। फिर हमने कॉल दी चौदह को कि सब जगह डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में, मैं पंजाब के लोग यहाँ, किसान लीडर यहाँ हैं, लेकिन पंजाब में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में हज़ारों लोगों ने शमूलियत की, हालांकि लीडर तो यहाँ है। तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि सिंपथी वेव एंड लोग जो बैठे हैं इतनी ठंड में, इसके साथ एक पूरा देश के लोग का उनका कंसर्न है। दुनिया में भी देखिए, टोरंटो है, वैंकूवर है, ब्रिटेन है, कै, कै दूसरा यूएस में है, हज़ारों नहीं हज़ारों बल्कि साठ हज़ार के लोगों ने बल्कि एडमिंटन में डेमोन्स्ट्रेशन किया लास्ट वीकेंड पर। तो कहना मैं ये चाहता हूँ कि अभी ये जो उस आंदोलन को जिस तरह से ये देख रही है BJP, ये आंदोलन मैं मैं ये सोचता हूँ या चाहता हूँ कि ये आंदोलन इतना बड़ा हो जाए देश में कि जो नैरेटिव BJP या मोदी साहब बनाना चाहते हैं इस देश में, उस नैरेटिव को, उस, इवन उस पॉलिटिकल नैरेटिव को भी ये चैलेंज करे। क्योंकि पंजाब में तो देखो उन, उनका जो BJP और अकालियों को गठजोड़ का उसको तोड़ दिया। और मैं आशावंद हूँ कि अगर आगे चलेगा तो हरियाणा में भी इस तरह का जो समीकरण है
हाँ जी जी, वही वही मेरा सवाल भी है कि आगे हरियाणा है, आप कह रहे हैं कि हरियाणा के लोग काफ़ी आए हैं, हमें भी काफ़ी लोग मिल रहे हैं, लोग भाषण भी दे रहे हैं आकर, तो क्या हरियाणा में एक इसकी राजनीतिक असर पड़ेगा? क्या वहाँ जो सरकार है, क्योंकि दुष्यंत चौटाला बोल चुके हैं, उनके ऊपर भी दबाव है, इस तरह के संकेत आपको दिखाई दे रहे हैं?
हाँ देखिए, मेरा आ, मैं जहाँ तक संघर्ष के एक टीम में हूँ तो मेरा ये मानना है कि जिस तरह का हरियाणा और पंजाब का अग्रेरियन डोमिनेट सोसाइटी है और जिस तरह का ये हरियाणा में एक किसान संघर्ष उभार में है, अभी लोग अपने आप गांव से निकल रहे हैं, दुष्यंत चौटाला की ये मजबूरी हो सकती है कि अभी अभी वो मिनिस्टर बना है, वो अपनी पार्टी और अपने उसको कंसोलिडेट करना चाह सकता है। लेकिन ये बात सच है कि जनता जब उठती है, उभार जब आता है, तो उसमें पॉलिटिकल वो कल बना हो या पुराना हो, उनको अपनी कुर्सी जो छोड़नी पड़ती है। मुझे लगता है, लगता ही नहीं, मैं चाहता भी हूँ ये कि हरियाणा में ये जो तवाज़न है, ये जो बैलेंस ऑफ फोर्सेस है, ये चेंज हो। और ये बैलेंस ऑफ फोर्सेस अगर चेंज होती हैं पॉलिटिकल सिनारियो में हरियाणा के, तो it will be it will be contribution of the farmers movement in developing a new scenario in India, जो जिसको मोदी जी या उनकी गवर्नमेंट जो है एकदम एक दूसरे नज़रिए से दूसरी डाइवर्सिटीज़ को, माइनॉरिटीज़ को या या किसी भी मूवमेंट को एक एक उसके उसको एक विश्ले एक विशेषण दे के नवाज देते हैं कि ये फला है, ये फला है, ये फला है। उसके विरोध में अगर इस तरह का एक मूवमेंट बनता है तो बनना चाहिए। ये फार्मर्स मूवमेंट का यही एक बड़ा कंट्रीब्यूशन होना चाहिए। तीन बिल जो हैं वो भी वापस तो होने चाहिए, लेकिन बिल क्योंकि जो गवर्नमेंट ने बनाया उसका अपना एक सोचने का तरीका है, और उस सोचने के तरीके ऊपर भी अगर ये मूवमेंट अटैक करती है, that is a big contribution for the people.
एक बहुत बड़ी चीज़ जो मोदी सरकार या जो मीडिया की तरफ प्रचारित है, दोनों ही मिलके जो कर रहे हैं, उसके बारे में आप कैसे देखते हैं? क्योंकि अभी ये बताया कि सिर्फ पंजाब के किसान हैं, पंजाब के किसान बहुत अमीर हैं, तमाम खबरें चलाते हैं कि ये बहुत अमीर लोग आए हुए हैं, बिहार का किसान गरीब है, यूपी का किसान गरीब है, इसलिए वो साथ नहीं आया है। यहाँ पे एमएसपी सारा फ़ायदा 96%, 92% एमएसपी सिर्फ पंजाब के किसान ले जाते हैं और बाकी किसानों को इसलिए फ़र्क नहीं पड़ रहा है। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, इसकी दो तीन चीज़ें मैं बात करना चाहता हूँ। पंजाब के किसानों को समृद्ध हैं, एमएसपी लेते हैं, एमएसपी तो पूरे देश में ही छः परसेंट किसान को मिलती है, एक बात। लेकिन आपको ये भी मैं बता दूं कि जिस जगह में इस तरह की एग्रीकल्चर अडॉप्ट किया गया है, जिसको हम कैपिटल इंटेंसिव एग्रीकल्चर बोलते हैं, वहाँ सुइसाइड्स भी सबसे ज़्यादा होते हैं। पंजाब में 90 परसेंट परसेंट फार्मर फैमिलीज जो हैं, they are under debt.
Under that means at least every farmer family is to pay ten lakh rupees in in an average. So ये जो ये जो फिगर्स हैं, ये उनको लगता है कि बहुत समृद्ध है। दूसरी बात, हम नहीं चाहते कि बिहार यूपी के लोगों को एमएसपी मिलना, उनको भी मिलना चाहिए, सब किसानों को मिलना चाहिए। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का प्रॉपर कैलकुलेशन हो, 50% उसके ऊपर प्रॉफिट दिया जाए। तो ये ना दे के उनको गरीब रख के ये लोग सोचते हैं कि शायद बिहार और वहाँ बहुत खुश हैं वो लोग, इस नहीं आए हैं, नहीं आए हैं, उनके दूसरे इश्यूज इम्पोर्टेंट हैं। उनका लैंड इशू इम्पोर्टेंट होगा, उनका जो मार्केटिंग के में उनका प्राइवेट कंपनियां जो उनकी शोषण करती हैं वो इम्पोर्टेंट होगा। अगर ये नहीं होता तो क्यों बिहार और यूपी का पैडी आके पंजाब के उसमें बिक रहा है? यानी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को छोड़कर मार्केट और व्यापारियों को ऊपर छोड़ के ये गवर्नमेंट ये बताना चाहती है कि देखिए बिहार और वो ठीक है, उनको इतनी गरीबी में रखा हुआ है कि उनका जैसे जैसे कोई थोड़ा थोड़ा समृद्ध होता है उसमें लड़ने की क्षमता भी बढ़ती है। पंजाब के किसानों में सचमुच में लड़ने की क्षमता है आज, डिग्निटी के लिए, आइडेंटिटी के लिए और प्राप्त करने के लिए, कुछ खो रहा है उसको जाने नहीं देना इसके लिए। तो ये जो उनका कहना है ये बात फैक्ट के लेवल में ठीक है, मार्केट हमारे पास है, एमएसपी हमारे पास है, लेकिन मार्केट और एमएसपी उनको क्यों नहीं मिलना चाहिए? अभी वहाँ पैडी बिक रहा है ग्यारह सौ रुपये, हमारे पैडी बिक रहा है उन्नीस सौ रुपये, वहाँ वीट बिक रहा है बारह सौ रुपये, हमारा वीट बिक रहा है दो हज़ार रुपये। तो ये जो ये जो फ़र्क है, इस फ़र्क को ना देखते हुए वो एक इस तरह से बना देना कि इनको क्योंकि मिलता है इसलिए ये समृद्ध है, फालतू में लड़ाई करते हैं, ये उनका आर्गुमेंट ठीक नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट में जो केस गया उसकी वजह क्या लगती है और आपको क्या उम्मीद या आशंका है?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट में जो केस लेके गए हैं उन, उन्होंने गलत बात की है। हमको लगता है कि ये गवर्नमेंट की साजिश है, कोई सेंट्रल गवर्नमेंट की। सुप्रीम कोर्ट में जो लोग हैं वो हम देख रहे हैं कि आमतौर पर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसके पक्ष में ही फैसले दिए जाते हैं, लेकिन अभी सुप्रीम कोर्ट में आज केस लगा है, उसमें डिटेल में क्या आता है वो देखेंगे। सुप्रीम कोर्ट से हमको, मुझे तो ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि किसानों के पक्ष में कुछ आएगा। बाकी कल फैसला आता है तो उसके बारे में देख।
आगे का रास्ता क्या?
आगे का रास्ता देखिए, हमारे लिए तो ये है कि अगर हम यहाँ बैठे हैं तो दिल्ली का इर्द गिर्द जो मोर्चा है इसको और सुदृढ़ करना है, रीइंफोर्स करना है, और लोगों को बुलाना है, इसको ज़्यादा डिसिप्लिन करना है, इसको रेगुलराइज करना है, सिस्टमेटिक करना है, और इसके साथ साथ देश के लोगों को कॉल भी देते रहना है कि पूरे देश के लोग जो हैं, किसान लोग जो हैं, लोग जो जो किसान और जनता जो है वो इस इशू को लेकर या किसानों के इशू को लेकर देश का मुद्दा बनाते हैं। स्टूडेंट्स, यूथ, एम्प्लॉयज़, वो सब सोचे कि एग्रीकल्चर मुद्दा है या पूरे देश का मुद्दा है, इसका क्राइसिस हमारा क्राइसिस है, इसको क्राइसिस को रिजॉल्व करना ये हमारा मसला है। तो पूरे देश के लोग जो हैं इस क्राइसिस को रिजॉल्व करने के लिए आए, मैदान में आए और मैदान में आके एक एकजुटता, यूनिटी बने पूरे देश के लोगों, किसी भी भाषा का लोग हैं वो, कोई धर्म है, कोई जात है, लेकिन वो आए और एक साथ मिलके इसको पूरे देश में एक इस तरह का मूवमेंट बने जो आप बोल ही रहे हो कि मैं भी सोच रहा हूँ कि देश में पहली बार 47 के बाद एक बड़ा कोई इस तरह का आंदोलन हुआ है और इसको और क्वालिटेटिवली अच्छा बड़ा आंदोलन बनाने के लिए मैं फिर कहना चाहता हूँ कि वो आंदोलन जो देश के पॉलिटिकल नैरेटिव में इंटरवेंशन करे, वो आंदोलन में इसको बदलना होगा।
शुक्रिया।